Congress के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय गृह मंत्री Shivraj Patil के Geeta Me Jihad वाले बयान पर अब विवाद खड़ा हो गया है और इस मामले पर बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ BJP के राष्ट्रीय महामंत्री Dushyant गौतम जी हैं। सर, सबसे पहली प्रतिक्रिया Shivraj Patil जी के इस बयान पर क्या है आपकी, जिसमें उन्होंने कहा कि गीता में भी जिहाद है?
देखिए, मेरी प्रतिक्रिया पटेल पाटिल साहब के प्रति नहीं, मुझे पूरी Congress के प्रति है। ये अब से शुरू नहीं हुआ, ये जो बोलते हैं इनकी साजिश है। इनको चुनाव जीतना नहीं है और इन्होंने खाली एक, एक धार्मिक जिहाद जो फैला रखा है, और ये अब से शुरू नहीं हुआ। आप शुरू से देखेंगे ना, देश आजाद हुआ था उसके समय में ही आ, इन्होंने देश के दो टुकड़े करा दिए। गांधी जी ने कहा था देश का विभाजन मेरी लाश पर होगा, देश के दो टुकड़े हो गए। और उसके बाद में आप देखिएगा अपने काशी विश्वनाथ की घटना, इतनी बड़ी घटना घटी, अरब के लोग जो राजा आए थे उनके आने पर काशी विश्वनाथ को ढक दिया गया था, बड़े बड़े कलमे लिखे गए थे उस समय के अंदर। और उसके बाद ही स्वयं आप देखिएगा, इनके देखिएगा, इन्होंने कहा था राम थे ही नहीं, राम काल्पनिक है, मंदिरों में लोग लड़कियां छेड़ने के लिए जाते हैं। ऐसे जो विवाद हैं और जो अध्यक्ष आज इनके बने हुए हैं वो तो कहते हैं अगर मोदी आ गया तो सनातन धर्म आ जाएगा। इनको सनातन धर्म से परेशानी है, इनको एक एजेंडा है इनका कि देश को खंडित करना है। खंडित करने से इन्होंने राजनीति शुरू की थी देश के अंदर, उसको खंडित करने के लिए एक वर्ग को, जो वर्ग बहुल है, जिसका सनातन धर्म में आस्था है, जो देश को मजबूत करना चाहता है और सबको एक निगाह से देखने वाला है, उस धर्म को ये खंडित करना चाहते हैं, खत्म करना चाहते हैं। मेरे ख्याल आज नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व के अंदर जिस प्रकार से गौरवशाली भारत का इतिहास बनने वाला है, गौरवशाली भारत बनने वाला है, इन लोगों की एक नहीं चलनी है, अनेकों अनेक प्रयास लगातार करेंगे।
बिल्कुल, चूंकि सर यही नहीं रुके, जब चूंकि मोहसिना किदवई जी के पुस्तक विमोचन के दौरान सर उन्होंने ये बयान दिया, वो बोले कि सिर्फ अगर कुरान में जिहाद नहीं है, माने उन्होंने ये कहा कि गीता में भी जिहाद है, प्रसंग का उल्लेख किया कि कैसे श्री कृष्ण और अर्जुन को जब समझा रहे थे, उसके अलावा उन्होंने बाइबल का भी उदाहरण दिया कि जीसस को लेकर भी इस तरह की बातें कही। तो सभी धर्मों को लेकर इस तरीके की बातें करना, तो क्या लगता है आपको, ये अनायास ही बोला गया या आपको लगता है कि नहीं इस बयान के कुछ राजनीतिक मायने भी हैं?
नहीं, अनायास नहीं है, राजनीतिक मायने हैं। ये एक वर्ग को उस वर्ग की हमसे तुलना कर रहे हैं, गीता की तुलना उससे करते हैं जो कहते हैं ये काफिर है, ये मूर्ति पूजने वाले हैं, और देखते हैं इनका गला काट देना चाहिए। ये जो भगवा आतंकवाद कहने वाले लोग हैं, मुझे लगता है कि पूरी देश के अंदर साजिश चल रही है और देश को अलगाववाद में पैदा करना, खंडित करना और किसी प्रकार के फूट डालना, ये इनका षड्यंत्र है और ये षड्यंत्र इनका चलने वाला भी नहीं है। लगातार देश की आजादी के बाद Congress ने, उनके बड़े बड़े नेताओं ने, और जब बोल देते हैं और फिर कहते हैं इनका पर्सनल बयान है, आखिर ऑथेंटिक बयान किसका है? राहुल गांधी ने कहा था लड़की छेड़ने जाते, ऑथेंटिक था या पर्सनल था?
सोनिया गांधी ने कहा राम पैदा ही नहीं हुए, राम थे ही नहीं, वो ऑथेंटिक था या पर्सनल था। जवाहरलाल नेहरू ने कहा था दुर्भाग्य से मैं हिंदू, वो ऑथेंटिक था या पर्सनल था। आखिर इनका ऑथेंटिक Congress का बयान कौन सा है बताए ना। तो इसलिए लगता है मुझे एक साजिश के तहत, षड्यंत्र के तहत देश के अंदर बंटवारा, दंगा कराना और पाकिस्तान का हीरो बनना है, ये एक षड्यंत्र है।
और एक आखिरी सवाल सर, क्योंकि हाल के दिनों में देखें तो जिस तरीके से गला काटने की देश में घटना हुई और हाल के दिनों में जिस तरीके से जिहाद का रूप देखने को मिला, उसके बाद इस तरीके से, और गीता सर बहुत पवित्र ग्रंथ माना जाता है और उसके प्रसंग का उल्लेख करके इस तरीके से कहना, ये अपने आप में बहुत थोड़ी हैरानी की बात है, क्योंकि बहुत सीनियर लीडर रहे, देश के गृह मंत्री रहे, लोकसभा के स्पीकर रहे।
नहीं, सही बात है, साजिश है ये। गीता का ब्याह का, का, कुरान से जोड़ना और गीता के बारे में ऐसे कहना जिसमें हर दुख का निराकरण है, जिसको लोग पढ़ के आध्यात्मिक की ओर जाते हैं, उनके बारे में कहना अरे तुमने नहीं पढ़ी है, तुम्हें नहीं जाना है तो छोड़ो उस बात को, लेकिन किसी को गलत बताना और इस तरीके से गलत बताना, जिहाद के साथ में जोड़ना, मुझे लगता है, मैं बार बार इस बात को कह रहा हूँ, ये कुछ लोगों के द्वारा षड्यंत्र चलाया जा रहा है और वही लोग हैं जो पाकिस्तान के हीरो हैं।
बहुत धन्यवाद। ये थे BJP के राष्ट्रीय महामंत्री Dushyant गौतम और इनका साफ तौर से कहना कि इस तरह के बयान साफ तौर से साजिश की ओर इशारा करते हैं और इतने वरिष्ठ नेता का इस तरह का बयान देना निश्चित रूप से अपने आप में बेहद हैरान करता है और ये दर्शाता है कि Congress किस तरह की मानसिकता रखती है। ब्रजेश नदीम के साथ सुमंत कुमार।